अब एक क्वेश्चन आपके माइंड में आता होगा and that's what I am also expecting कि जब आप manhattan distance पढ़ते हैं या आप euclidean distance पढ़ते हैं तो भाई minkowski क्या लेने आ गया बीच में, सेम वही चीज़ कर रहा है, लेकिन हम क्यों इसको पढ़ रहे हैं और क्यों Minkowski distance जो है बेसिकली ये अगर पिछले दोनों को जनरलाइज फॉर्म में हमें देता है तो इसका फ़ायदा क्या है। इसकी एग्जांपल मैं आपको ऐसे देता हूँ कि जब आप एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं ना, तो एक्सपेरिमेंट के दौरान आपके पास सिर्फ P की वैल्यू जो है Minkowski distance के अंदर जो P की वैल्यू है वो अगर वन है तो ये मैनहट्टन बन जाता है, ठीक है, और अगर P की वैल्यू टू है जो पैरामीटर है आपकी इक्वेशन के अंदर तो ये क्या बन जाता है, euclidean distance, euclidean distance. तो अक्सर औकात होता ये है जब आप एक्सपेरिमेंटेशन में काम कर रहे होते हैं ना, तो आप क्या करते हैं, सिर्फ एक न्यूमेरिक वैल्यू को चेंज करके दोनों डिस्टेंसेस को यूज़ कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल आपने इतना बड़ा कोड लिखा, वहाँ पे सिर्फ आप लिख देते हैं कि P की वैल्यू वन भी चेक करो और टू भी चेक करो, then based on this आपके पास दोनों डिस्टेंसेस चेक हो जाएंगे और आप इन दोनों को कंपेयर कर सकते हैं इन the same model, और जो बेस्ट वैल्यू आपको देगा आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से हम minkowski को यूज़ करते हैं, सिर्फ P की वैल्यू चेंज करने से हमारे पास दोनों इक्वेशंस आ जाती हैं। और यही खूबसूरती है P की वैल्यू को चेंज करने की। ये वाला जो minkowski की हमारे पास डिस्टेंस मैट्रिक्स की इक्वेशन है, अगर आप देखें तो इस एक इक्वेशन में दोनों समाये हैं सिर्फ P की वैल्यू को चेंज करने से। ये जो P है जो यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है, ये चेंज करने से मैनहट्टन और यूक्लिडियन में ये ट्रांसफ़र हो जाएगा। ऑन the other side अगर आप दोनों को यूज़ करके कंपेयर करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा कोडिंग भी करनी पड़ेगी, कंप्यूटेशन भी ज़्यादा लगेगी और आपकी फ्लेक्सिबिलिटी भी नहीं होगी, ठीक है। और दूसरी चीज़, कभी कभार नेचर ऑफ the data ऐसा होता है, नेचर ऑफ the data ऐसी होती है कि आपको दोनों यूज़ करने पड़ जाते हैं और दोनों का कंपैरिजन चेक करना पड़ जाता है, और डिफरेंट डेटा टाइप्स में रोबस्टनेस किसी एक की बेहतर होती है, डिफरेंट डेटा टाइप्स में रोबस्टनेस किसी दूसरे की बेहतर होती है। Then you have to see both. वहाँ पे भी आपको ये स्पेसिफिक एप्लीकेशन में काम करता है और बेसिकली आप ये सिर्फ P की छोटी सी वैल्यू को चेंज करके आप दोनों को कस्टमाइज वे में आगे लेके जा सकते हैं, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल आपने एक ऐप बनानी है और आप डिस्टेंस मेजर करना चाह रहे हैं from one point to another, ठीक है। ये बेसिकली सिर्फ machine learning के अंदर नहीं, आपकी ग्राफिक डिज़ाइनिंग की ऐप्स के अंदर भी ये सारे फॉर्मूले यूज़ होते हैं। कभी कभार आपको यही ऐप जो है वो इस तरीके से डिस्टेंस को मेजर करके देती है, कभी सीधा मेजर करके देती है। तो आपने सिर्फ P की वैल्यू वन और टू जो है इसको लिखेंगे तो ये रोबस्ट हो जाएगा कि आपका मॉडल या तो इस एक पॉइंट को सिलेक्ट कर रहा है या दूसरे को, ठीक है। सो P की वैल्यू वन को शो कर रहा है या टू को, तो फ़ौरन से आपका डिस्टेंस मैट्रिक्स चेंज हो जाएगा। और यूजुअली machine learning की ऐप्स के अंदर दोनों यूज़ होती हैं। और एक्सप्लोरेटरी data analysis हो या डिफरेंट किस्म की और भी minkowski जो डिस्टेंस है उसको यूज़ करने की जो ऐप्स हैं, अगर आप उन पे काम करते हैं तो flexibility and adaptability is the main thing जिसकी वजह से आप minkowski को यूज़ करते हैं as compare to Euclidean and Manhattan distance separately.
एक तो इक्वेशंस, सेकेंडली Minkowski distance ने दोनों को बेसिकली इमर्ज कर दिया है एक ही इक्वेशन के अंदर। Now I think you have an idea कि कब हम कौन सा यूज़ करते हैं। एक क्वेश्चन अब मेरा आपसे है कि when do we need to use euclidean distance and when exactly do we need to use manhattan distance. कौन से ऐसे सिनेरियोज हैं जहाँ पे एक मेथड को यूज़ किया जाता है और कौन से ऐसे सिनेरियोज हैं जहाँ पे दूसरे मेथड को यूज़ किया जाता है। ये आपकी एक छोटे से असाइनमेंट है, please have a look and write down in the comment section and also in the Discord channel.